कि नश्कार गुड़ीवनिंग कॉंप्रेहंसिव करेंट अफेर्स प्रोग्राम में मैं पुक्राज करता हूँ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत तो लास्ट वीडियो में हमने क्या किया था 27 अप्रेल तक के करेंट अफेर्स को देख लिया था तो इस वीडियो के मांध् और मेंस के पॉइंट ओफ यू से भी देख लेंगे तो बिना समय खराब की आगे बढ़ते हैं फिर से मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि इस QR को स्कान करके आप क्या कर सकते हैं तो चाहें तो सीधा गूगल प्ले स्टोर पर जाकर भी क्या कर सकते हो Competition Community लिखके हमारे अप्लिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो हमारे अप्लिकेशन को डाउनलोड करोगे तो हमारे जितने भी कोर्स हैं वीडियो हैं PDF से बुक्स हैं सारी चीज़े आपको हमारे इस अप्लिकेशन पर मिल जाएंगी पिछले वीडियो पर मैंने कमेंट देखा था कि ये कोड स्कान नहीं हो रहा है अगर नहीं हो रहा है तो आप जाकर Google Play Store पर Competition Community लिखना नीले कलर का लोगो वाला जो अप्लिकेशन आएगा वही है वैसी ये काम कर रहा है यार मैं भी अपने मोबाइल में चेक कर लिया हूं ठीक चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देख ग्यानेश शर्मा जी देखा था हमने लास्ट वीडियो में ठीक अगला क्वेशन हाल ही में घोशित रास्टरी पंचायत पुरुस्कार चत्तिजगड को कुल कितने पुरुस्कार प्राप्त हुए हैं हमने देखा था कुल कितने बारा पुरुस्कार मिले थे चत्तिजगड अगला question क्या था, जो Korea का Marine Fossil Park है, उसका नाम क्या रखा गया है, तो परिवर्टन करके गोंडवाना Marine Fossil Park रखा गया है, जो की दिया है, आपकी option number D में next question नाना जी देशमुक राष्ट्री गौरफ ग्राम पुरुसका निम्ण में से किसे प्रदान किया गया था तो सरूरा ग्राम पंचाया जो की कहा है रायपुर जिले में है clear है इसे प्रदान किया गया था और finally last question पिलखा पहाड ध्यान होगा मैंने बताया था सबसे पहले बोरे बासी से श्रम को क्या किया सम्मान किया ठीक है भई अब हमन 36 गड़िया आदमियन बोरे बासी किसे नहीं जानबो लेकिन कई मनला confusion हो जाते तो बोरे बासी का अंतर है तो ध्यान रखना चावल को तुरंत बनाओ ठंडा किये पानिम डुबाग खा दिये क्य क्या है वो बोरे बासी क्या है तो रात का चावल बज गया उसको पानिम डुबाग रखे है और उसका सेवन कब किये खाय कब है उसको अगले दिन सुबे तो बासी है समझेवगा बोरे वो बासी की बीच में अंतर तो 36 गड़ में एक प्राचीन प्रथा रही है खास कर गर् मस्ट चेजभाजिक सबजी रहा है आमा का थान बिजवरी मीर्चा तब आथे बासी खाय कसली मजा क्लियर है तो खास कर 36 गड़ में यह प्रथा रही है गर्मियों के मौसम में किसकी बोरे और बासी के सेवन करने की इसमें भी अगर स्पेसिफिक मैं कहूं तो मजदूर वर किसी प्रकार का डी हाइड्रेशन मत हो इसके अलावा चावल मतलब कार्ब से कार्बो हाइड्रेट से भरा हुआ खाना है तो क्या रहे दिन भर काम करने की शक्ति रहे इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं यह जो बासी होता है न इसमें विटामिन B6 और विटामिन B12 क मात्रा भी पाई गई है शोद करने के बाद समझ मने आया दावेत कहरीज का घज़व विटामिन भरें हे हमरं 36 गड़ के बासी होता है गजब विटामिन भर है आम अच्छत्री गड़के बासी में खरसिती के है खावर कि देखो B6 है B12 है कार्बो हाइड्रेट से लग है ठीक है तो बेसिकली क्या है ना कि यह जो बासी है इसका जब आप सेवन करोगे खाओगे तो यह शरीर को क्या रखता है बढ़िया ठंडा तो शरी में orsch्रमिक लेबर बहार काम करेगा शरी दर हो जाएगा खाक रहे घंडा है एकदम एक नमबर AC जैसे ठीक dehydration नहीं होता सरीम पानिक कमी नहीं होता इससे क्यूं पूरा पानित तो है जी बासी खा रहे हो तो next ये क्या करता है तो must blood pressure को भी नियंतरित करके रखता है तो बासी जो है इससे बहुत प्रकार के health benefits या स्वास्त के लाब भी है clear है और साथ ही एक विशेश जो वर्ग है श्रमिकों का उनको क्या किया गया सम्मान दिया गया इस बोरे बासी का सेवन करके कब तो अंटर राष्ट्री श्रमिक दिवस्था आप सभी को पता होगा एक मई first of में के दिन ठीक तो हमर राज के जो मुखिया है सीएम सहतिका गोशना करें इसे कि एक माइक सब लगा करना है चाहे वो आदमी साधारान नागरिक हो citizen जन प्रतिनिधी हो चाहे वो अधिकारी हो का करना है पूरा उत्सा आकसा सब जन लब बोरे बासी खाना है तो सब जन का करीन बोरे बासी खाईन मतलब everybody consumed बोरे बासी अंगरेजी माध्यम वालो ठीक और खानेक बाद सब लोग क्या किये हैं तो social media में फोटो डारे देखे चोहू सब जन लब बासी खात खात और डालनेक बाद ये इतना जादा Twitter पे trend हुआ कि ये trending list में number one आ गया था कुछ देर के लिए समझ में आया तो बोरे बासी को हम लोग 36 गड़िया लोग मिलके क्या कर दिये थे Twitter में number one तो देखो 36 गड़ के आज में कितना ताकत Twitter में trending करा दिन काला बोरे बासी ला ठीक है इसके अलावा मैं आपको बता दू अंचल के कई होटलों में अब इसे menu में क्या किया गया है शामिल किया गया है और गड़ कलेवा जानते चोहू गड़ कलेवा में भी अब क्या है तो बोरे बासी जो है उसको बेचा जा रहा है या दिया जा रहा है जा के पईसद एक मस बोरे बासी लेके खा सकत हो तो आपने देखा होगा पिछले कुछ समय से राजी सरकार जो है राजी की संस्कृती को जो हमारा लोकल कल्चर है उसको प्रमोट करने के लिए अनेक सारी गतिविधियां कर रही है जिनमें से एक गतिविधिया है कि 36 गड़के बोरे बासी को प्रमोट करना क्लियर है ये ठीक भई तो बोरे बासी का क्या किया गया इस प्रकार से सम्मान किया गया अच्छा अब अगर थोड़ आसाना questions के point of view में आओ तो आपको ये पूठ सकता है कि ये जो श्रमिकों को बोरे बासी खाक माध्यम से सम्मान करने जो कारिक्रम है इसका आवाहन किस दिनांग के लिए किया गया था तो ध्यान रखना है एक मई डेट था वर्ष था क्या दोहजार बाइस एक मही 2022 को किया गया था अब मैंस मैंसा नहीं पूछेगा बोरे बासी जो है उसके किस प्रकार के हेल्थ बेनिटफिट है स्वास्तलाब है बताओ करके तो इसना नहीं पूछे आपको ध्यान होगा हमारे CM से रेक्टो ददरिया भी गाया थे बोरे बासी वाला याद है कि नहीं कुन सा बटकी मा बासी और चुटकी मा नून मा गावत्व ददरिया ते कान दे के सुना चना के दार ठीक तो ये था क्या बोरे बासी से क्या हुआ है श्रम को सम्मानित किया गया है मुख्यमंत्री जी ने किया था कि 1 माई 2022 को ऐसा करना है जिसे की प्री में पूछा जा सकता है तो प्री से question बन जाएगा means point of view से मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि एक दम विशेश जो है separate बोरे बासी को पर question आएगा हाँ लेकिन अगर ऐसा कोई question आ गया जिसमें राजी की संस्कृती की बात हो रही है यह राज के संस्कृती को प्रमोट करने की बात हो रही है तो इसके content को आप जरूर use कर सकेंगे ठीक है ऐसा topic essay means में आने का chance जादा है चलिए तो यह हो गया अगला देखते हैं अगला क्या है भई तो मुख्य मंत्री भुपेश बगेल जी ने क्या किया है मुख्य मंत्री मितान योजना का शुभारम किया है ठीक है कब किया है एक मैं 2022 अंतराष्ट्री मजदूर दिवस के अब इस योजना का उद्देश्य क्या है इसका objective क्या है तो basically नगरी छेत्र फिलहाल भी यहाँ पर जो विभिन विभाग हैं उनकी सेवाओं को क्या किया जा सके तो घर पर बैठे लोग जो हैं उसका लाब उठा सके अब कैसे लाब उठा सकेंगे तो basically क्या होगा एक व्यक्त होगा मितान समझ में आया तो मितान जो है वो आपके घर आएगा और लगभग ऐसी तेरा सेवाएं प्रारंभिक रूप से जिन्हें छिन्धांकित किया गया इंडिकेट किया गया है जैसे कि मूल निवास प्रमान पत्र जाती प्रमान पत्र आये प्रमान पत्र जन्म या पर्विरु प्रमान पत्र फिर धुकान का पंजी करनव, विवाहा का पंजी करनव तो ये सब जो सुविधाएं है ये आपको कहा मिल सकेंगी आपके doorstep पर, मतलब घर पर किसके माध्यम से, तो मितान मितान, 36 गड़ीं किसके लिए शब्द है दोस्त तो इसके लेक टोल फ्री नंबर है 14,545 14545 तो जब आप इस नंबर पर कॉल करोगे, तो क्या होगा आपके घर में एक मितान आएगा आप बताओगे कि भईया, आपको किस प्रकार की सुविधा चाहिए तो वो क्या करेगा, उससे संबंधित जितने भी certificate है, जिसकी उसको आब शक्ता है, उसका फोटो खीचके वो upload कर देगा अब जिस भी विभाग से संबंधित वो सेवा होगी, उस विभाग के द्वारा जब certificate इशू किया जाएगा तो ये जो मितान है ना सील बंद लिपाफे में, मतलब sealed envelope में उस certificate को लाएगा और आपको क्या करेगा, देगा clear है प्रारंभिक तोर पर मतलब अभी पहले चरण में इस योजना में क्या किया गया है तो जो 14 नगर निगम है 36 गड़के, वहाँ इसको लागू किया गया है और दूसरे चरण में इसमें क्या किया जाएगा तो ग्रामिन शेत्रों में भी इसे लागू किया जाएगा या शुरू किया जाएगा अब ये जो मितान योजना है इसको चलाने के लिए नोडल एजनसी किसा रखा गया है तो सूडा State Urban Development Authority ठीक है तो राज्य शहरी विकास अभिकरण जो है उसे क्या रखा गया है नोडल एजनसी रखा गया है जिसके माध्यम से इस योजना को चलाया जाएगा ठीक है तो कुछ ऐसी सुविधाएं हैं तेरा सुविधाएं इन सुविधाओं को मितान के माध्यम से आप क्या कर सकेंगे घर पर इन सभी सुविधाओं को प्राप्ट कर सकेंगे यही योजना है आपको कुछ नहीं करना टोल-free नंबर पे 14545 पर कॉल करना है कब चालू हुआ है अंतराष्ट्री मजदूर दिवस के दिन ठीक है भई अब अगर थोड़ा सा question का analysis करें तो question का analysis इसका दो importance है एक है pre का और दूसरा क्या है means का ठीक है पहले pre का देखते हैं तो pre में क्या कर सकता है आपको सिधा date पुछेगा कब शुरू हुई है एक दूसरा पूछ सकता है toll free number क्या है तो यह हो गया दो तीसरा पूछ सकता है nodal agency कौन सी है तीन चौथा question बन सकता है कि अभी इसे कितने नगर निकमू में शुरू किया गया है तो इस content से 4 question बन गया प्री में अब पांचवा मेंस का question देखते है तो मेंस में आप देखो 36 गड़ की अर्थ विवस्था जो कि है paper number 5 के part number 1 में ठीक है यहां इसके उपर सीधा आ सकता है कि यह जो मितान योजना है मुख्यमंत्री मितान योजना इसको क्या करिए समझाईए तब आप क्या समझाओगे सबसे पहले बताओगे कि 1 मई 2022 को शुरू की गई इस योजना का उद्देश या सीधा objective फिर objective में बताना कि मितान के माध्यम से कुछ ये जो सुविधाएं है इनको नागरिक घर बैठे प्राप्त कर सके ये क्या हो गया इसका उद्देश objective उसके बाद बताना प्रथम चरण में सभी चौदा नगर निगमों में लागू और उसके बाद बताना इसके लिए टोल फ्री नंबर क्या है 14545 अब इसके बाद भी जगा और बची तो बताईएगा पहले कि आईए हमने 14 नगर निगम अभी पढ़े हैं एक बार देख लेते हैं 46 गड़ में कौन-कौन से 14 नगर निगम है तो पहला नगर निगम उत्तर हम सर्गुजा संभाग से चालू कर रहे हैं जिला है क्या कोरिया और कोरिया में नगर निगम है नाम है क्या चीर्मिरी क्या नाम है भई चीर्मिरी इस संभाग में अगला निगर निगम है कहाँ पर सर्गुजा जिले में नाम है क्या इसका अम्बिकापूर एक यह नगर निगम हो गया ठीक है अगला नगर निगम अब बिलासपूर संभाग में आओ तो बिलासपुर जिले में एक नगर निगम है, बिलासपुर नगर निगम, अगला नगर निगम है कहां पर भीया, तो कोर्वा जिले में, कोर्वा नगर निगम, अगला नगर निगम है, रायगर जिले में, नाम है क्या, रायगर नगर निगम, ठीक, फिर आज दुर्ख संभ मेह सब से पहले राजनात गाउंग ऑल में क्या है राजनात गाउं अकरने गाम है तूर्ग जिले में तूर्ग दिल्सकर न गोगे चैना तू सबसे पहले चरोदा नगर निगम ठीक और उसके बाद जो सबसे नवीन है चत्तिस गड़का वो है क्या रिहाली लिखत देखुँआ हूँ है न रिसाली नगर निगम चलो अब राइपूर संभाग में आजओ भी रायपुर संभाग में देखोगे तो दो नगर निगम है नहीं रायपुर जिले में रायपुर संभाग में तीन है रायपुर जिले में दो है एक है क्या रायपुर और दूसरा क्या है बीरगाउं तो राइपुर जिले में दो और राइपुर संभाग में बोलोगे न तो एक और धमतरी जोड़ दोगे तो राइपुर बिर्गाओं धमतरी राइपुर संभाग में तीन राइपुर जिले में दो ठीक है रभई उखरबाद आ जातन कहां आखरी बस्तर संभाग यहां पर एक चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा अच्छा, अब यहां से एक और फैक्ट बताता हूं ध्यान रखना इन में से भिलाई नगर निगम, भिलाई चरोदा नगर निगम, रिसाली नगर निगम और बिरगाव नगर निगम में क्या हुए है, इन चारो नगर निगम में हाली में छुनावँ हुए है ठीक है, हाली में कुल कितने? तो पंदरा नगरी निगायों में चुनावँ हुए है 15 आर्बन बोडिस में, ठीक है, जिसमें से 4 क्या थे? तो चार थे Municipal Corporation या नगर निगम ठीक है, पांच क्या थे तो Municipal Council नगर पालिका परिशन थे, और छे क्या थे तो छे थे नगर पंचायत तो इन 15 बोडीज में चुनाओं हुआ छे नगर पंचायत, पांच नगर पालिका, Municipal Council नगर पंचायत को इंग्लिश में भी नगर पंचायत बोलेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, और चार नगर पालिक निगम या Municipal Corporation में, कौन-कौन से चार है याँ, देखो ज़रा, तो क्या है भिलाई है, भिलाई चरोदा है, रिसाली है और क्या है बिरगाउं, ठीक है, चलिए तो अब देख लेते हैं कि ये जो चार नगर निगम है, जहां पर चुना हुए है वहाँ से मेयर पत पर कौन-कौन निरवाचित हुआ है तो सबसे पहले, जो बिरगाउं नगर निगम है यहां से मियर पत पर निर्वाचित कौन हुए हैं, तो हुए हैं नंद लाल दिवांगन जी, कौन हुए नंद लाल दिवांगन जी, ये कॉंग्रेस पार्टी के, आई एंसी लिखाओ इंडिया नाशनल कॉंग्रेस, ठीक है, ठीक है भई, भिलाई, भिलाई से निर्वाचित ह हुए हैं मेरपत पर कौन तो नीरज पाल जी ये भी इंडियन नाशनल कंग्रेस के भिलाई चरोधा निर्वाचत कौन हुए हैं मेरपत के लिए तो श्री निर्मल कोश्रे जी इंडियन नाशनल कॉंग्रेस के और फाइनली रिसाली से निर्वाचित हुई है श्रीमती नाम है क्या इनका तो है शशी सिनहाजी ये भी कहां की है इंडिया नाशनल कॉंग्रेस की समझ में आया तो ये हमने क्या देखे छत्त गड़के चौदा नगर निकम फिर देखा कितनी अर्बन बॉडी या नगरी निकायों में हाल ही में चुनाओ हुए चार हमने देखे है नगर निगम पांच नगर पाली का परिशद छै नगर पंचायत में चुनाओ हुआ उसके बाद मैंने जो चौदा नगर निकम बताये थे उसमें से चार नगर निकम में कौन क्या बन के आया मेर बन के आया इसको भी हमने क्या किया है देख लिया है ठीक है बई चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं अब अगला क्या है मुख्यमंत्री श्रमिक सियान साहेता योजना इसको भी अंतराष्ट्री श्रमिक दिवस एक मैं के आसर पर ही क्या किया गया है मुख्यमंत्री जी भुपेश बगिल के द्वारा क्या किया गया है तो गोशित किया गया है ठीक है अब इस योजना का प्र सनिर्मान मंदल मतलब बिल्डिंग आणड अधर कन्स्ट्रक्षन वर्क बोर्ड है इसके अंदर पंजी कृत है भवन कर्मकार कल्यान मंदल मतलब बिल्डिंग, वर्कर, कल्यान मतलब, वेलफेर और मंडल मतलब बोर्ड, तो इस बोर्ड में जो भी बुजूर्ग श्रमिक, एजट जो लेबर्स हैं, जो की कम से कम पिछले पाँच वर्षों से क्या हैं, पंजी कृत हैं, और उनकी उमर कम से कम 59 एर्स हैं, और अधिक से अध 60 के बीच में, इनको क्या किया जाएगा, तो आर्थिक सहायता के रूप में एक मुष्ट 10,000 रुपए की सहायता राशी दी जाएगी, समझ में आ गया, कंडिशन क्या है, तो उमर 59 से कम नहूं, 60 से जाधा नहूं, और कम से कम इनका पंजी करण जो है, या रजिस्ट्रेश पांच वर्षों से उस मंडल में, कौन सा मंडल है, तो बिल्डिंग वर्कर वेलफेर बोर्ड जो है, उसमें कम से कम पांच वर्षों से इनका रजिस्ट्रेशन वहाँ पर होना चाहिए, फिर से क्वेशन को देखते हैं, तो पहला क्वेशन है प्री पॉइंट उफ यू से प्री पॉइंट व्यू से पूछेगा, कि ये योजना कब से स्टार्ट की गई है, तो ये है, एक मई, सेकेंड पूछ सकता है, इस योजना में कितनी सहायता राशी दी जाती है, तो ध्यान रखना, दस हजार रुपए, क्लियर है, एज से भी क्वेशन पूछ सकता है, बर चांस थोड़ा सा कम है, कि उमर में पात्रता क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है एज में, तो 59 से 60 के बीच में, तो ये तीन सरवाधिक प्रॉबेबल क्वेश्चिन्स है, इसमें से प्रीमे आने के, मेंस में सीधा वही पेपर नमबर 5, चत्रगर के अर्थवेवस्था, एक जोजना कब से स्टार्ट हुई, फिर बताइएगा इसका उद्देश क्या है, तो बताना कि जो बुज़ुर्ग श्रमिक है, उनको क्या की जा सके, तो एक मुस्त आर्थिक सहायता, मतलब वन शौट में एकनॉमिक हेल्प दी जा सके, इसलिए किया गया है, उद्देश के ब करकर, वेलफियर बोर्ड, इसमें कम से कम पात साल से पंजिकृत 59 से 60 एर्ज के बीच के जो श्रमिक है, उनको इस योजना का लाब मिलेगा करके, क्लियर है ये, तो आप बता दिये, कब से स्टार्ट हुई है, इसका उद्देश क्या है, और इसका डिटेल, तो टिपणी ज श्वासन प्रमाणपत्र, National Quality Assurance Certificate दिया गया है, NQAC, ठीक है भई, अब देखिएगा, हमारे राज्य में, पांच ऐसे पब्लिक हिल्थ सेंटर्स है, एक है आमाडांड, फिर एक है आडावाल, एक है कोट तरा, फिर है भाठागाउं शहरी, और उसके बाद है टंकी मरोद अब ये टंकी मरोदा दुर्ग में है, भाठागाउं वाला रायपुर में है, कोटतरा कांकेर में है, आडावाल बस्तर में है, आमाडांड कहां है, गौरिला पिंडरा मरवाही, इन सभी में क्या हुआ था, मार्च महीने में, भारत सरकार का जो स्वास्त मंत्राल है, केंद के लिए बहतर सुविधाएं, उपलब्ध हैं, और साथ ही ये क्या कर रहे हैं, उतक्रिष्ट स्वास्त सेवा, मतलब बहुत ही जबरदस्त हेल्थ सर्विस प्रोवाइट कर रहे है, और इसी के कारण क्या हुआ है, केंदरी स्वास्त और परिवार कल्यान मंत्राले जो है, Central Health and Family Welfare, जो Ministry है, उसने क्या किया है, तो इन पाँच अस्पतालों को राश्ट्री गुणवत्ता आश्वासन प्रमानपत्र, National Quality Assurance Certificate जो है, वो दिया है, I hope ये चीज़े समझ में आ गई होंगी आपको, ठीक, याद रखने एक तरीका पता है क्या है, तो A, B, T, K, तो A से क्या है, आमाडान, आडावाल, आमाडान का है, गोरिला पिंडरा मरवाही, आडावाल का है, बसतर, B, से याद रखना, भाठागाउं, शेहरी कहाँ पर, रायपूर में, टीस क्या है, टंकी मरुदा, कहाँ पर है, दुर्ग में, और फाइनली क्या है, तो है, कोटतरा, कां QAC, किसे नहीं मिला है, कितने को मिला है, ये भी पूछ सकता है, तो कितने के लिए, पांच, किसे मिला, किसे नहीं मिला के लिए, आपको ABTK करके याद रख सकते हो, मेंस में, ये आपको काम आएगा, ऐसे के सेक्शन में, ऐसे में, अगर हेल्थ से सम्बंधित, या स्वास् आया है तो इसके content को आप यूज कर सकते हैं जिसके करण हमारे आंके कुछ जो hospital से उनको NQAC certificate जो है वो मिल रहा है करके clear है चलिए next topic देख लेते हैं next क्या है तो sports related है तो चत्तित गड़का एक जिला है नाम है क्या राजनाद गाओं वहां की एक weightlifter है भरोत तोलक नाम है क्या ग्यानिश्वरी याद दो अब इन्होंने क्या किया ये ना 49 kg category में participate कर रही थी कहां पर तो junior world weightlifting championship में है ठीक और इन्ह silver medal जीता है अब समझिएगा silver medal जीतने वाली या मैं कहूं world championship में अभी तक कोई भी medal जीतने वाली ये 36 गड़की पहली weightlifter है इसलिए ये pre के point of view से बहुत important हो जाता है आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि world championship में किसी भी weightlifter ने पदक जीता हो पहली बार ग्यानेश्वरी यादव जी जीती है आपको ध्यान में रखना है अब इसमें से प्रीमे question देखिए क्या क्या हो सकता है तो पहला question ये है ग्यानेश्वरी यादव जी किस जिले से है तो राधनाद गाओं दूसरा question किस खेल से है ज बताईएगा silver medal मिला है junior world weightlifting championship में कौन से medal मिला है तो silver है एक question और घुमा के पूछ सकता है कि ये जो junior world weightlifting championship था ये कहां हुआ था तो ध्यान रखना आपको ग्रीज में हुआ है spelling grease का देखो ग्रीज में है ठीक है तो ध्यान रखना आप नेक्स्ट अब sports में अगला क्या है तो चत्ति गड़ के तीन महिला cricket खिलाडी है एश्वारिया सिंग है उसके बाद है महक नर्वसे और है अंशी अगरवाल clear है ये ठीक अब इनको क्या किया गया है तो नाश्वारिया सिंग महक नर्वसे और अंशी अगरवाल टॉपिक थोड़ा pre-oriented है पूछेगा चत्ति गड़ के कितने खिलाडियों का NCMA selection या कितने महिल्या खिलाडियों का तीन कौन कौन है पूछ सकता है तो अश्वारिया सिंग महक नर्वसे और अगली कौन है तो अंशी अगरवाल ठीक है चलिए अब next तो finally आ गए है किस पे अ शूति पूरा नाम है इनका क्या शूति नायर इनका Google में चैन हुआ है तो बेसिकली मैं आपको बता दूँ शूति जो है न यह किरंदूल से इनका स्कूलिंग हुआ एनाइटी राइपुर से इंजिनेरिंग की है MS की है कहां से US America इसके बाद कुछ समय तक Amazon में भी काम कर रही थी अब इन्हें मौका में लाए किसमें काम करने का Google अब जानते है Google विश्प्रसित कंपनी है यार ठीक है तो अब अमेरिका में क्या करेंगी यह सॉफ्ट्वेर इंजिनियर के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान करेंगी ठीक है अगला न्यूज डॉक्टर आलोक शुकला गोधन न्याय मिशन के क्या होंगे समन्य वयक्त मतलब को ओर्डिनेटर ठीक तो आलोक शुकला जी क्या है प्रमुक सच्चिव इंगलिश में क्या बोलता है इनको प्रेंसपल सेकरेटरी तो आपने सुना होगा मुख्य सच्चिव या चीफ सेकरेटरी फिर आपने सुना होगा सच्चिव या सेकरेटरी तो यह जो प्रमुक सच्चिव या प्रिं ये सचिव या सेकरेटरी से उपर रैंक में होते हैं लेकिन मुख्य सचिव जो चीफ सेकरेटरी हैं उससे छोटे रैंक के रहते हैं मैं समझ में आ गया तो समझेगा कम कोई जो की किया है प्रमुक सची और उसके बाद क्या होते हैं तो चीफ सेक्रेटरिया मुख्य सचिव ठीक है बीच में बहुत सारे पद रहते हैं लेकिन प्रमुख सचिव कहां पर आता है इसको मैंने एक्स्पेइन करने का कोशिश किया है ठीक है तो डॉक्टर आलोग शुकला न दोहजार बीस में लगभग इन है ये अल्रीड उस टाइम ठीक है तो तीम साल पर कॉन्टराक्ट्वल बेसी बेशिज मैंनको प्रमुख सचिव पॉइंट किया था ठीक है वर्तमान में इनके जो कर्तब हैं उसके साथ उनको क्या किया गया है तो ग्रामी नोध्योगिक पार्ग सीमार्ट गोधन्याए tidर प्रल्णeti recognition जो है इसका क्य जो है उसके कॉडिनेटर कौन है तो डॉक्टर आलोक शुकला आपको ध्यान में रखना होगा क्लियर है यह ठीक अगला है अंतर राष्ट्री श्रमक दिवस्पर मुख्य मंत्री श्री भुपेश बगेल द्वारा कुछ घोष्णाएं की गई पहली घोष्णा क्या थी तो एक लाक रुपए अनुदान दिया जाएगा सापसड़ी दी जाएगी उसके बाद एक योजना नाम है क्या नोनी शशक्तिकरण योजना तो गरीब जो श्रमिक परिवार हैं तो परिवार में दो बेटियों को बीस बीस हजार रुपए की क्या दी जाती है सहायता राशी इस योजना के अंतरगत क्यूं दी जाती है ताकि उनके पढ़ाई में या उनका जो भी वो काम करना चाहें रोजगार में या स्वरोजगार में क्या की जा सके उनकी मदद की जा सके अब इस योजना में पातरता पहले 18 वर्ष की थी eligibility 18 years की अब उसे क्या किया गया है तो 3 वर्ष के लिए 3 years के लिए increase करके 21 के लिए कर दिया गया है तो mains का एक question बन सकता है नोनी शशक्ति करण योजना तो 30 words में इसको ready कर लेना भई इसका क्या उद्देश है बता ही दिया हूँ आपको मैं clear है यह प्री में क्या पूछ सकता है आपको तो प्री में सीधा पूछ सकता है कि eligibility को कित्ते वर्ष बढ़ाया गया है तो 3 या पूछ सकता है eligibility आप कित्ती हो गई है तो 21 वर्ष की हो गई है ध्यान रखना 2 बेटियों को 20,000 दिया जाता है मतलब 20,000 रुपे प्रती बेटी लेकिन maximum दो बेटियों तक एक गरीब श्रमिक परिवार में ठीक है भई चलिए विविद में आगे बढ़ते हैं next देखते हैं क्या है तो मुख्यमंत्रिश्री भुपेश बगेल ने हदखोज जानते छो आप लोग दुर्द में हदखोज है इंजिनिरिंग पार्क है वहाँ पर वहाँ पर रेल इंडस्ट्रियल पार्क का लोकारपण या इनागरेशन किया है तो basically क्या है रेल इंडस्ट्रियल पार्क क्या होगा तो रेलवे से संबंधित जितनी भी आंसिलरी इंडस्ट्रीज है छोटी-छोटी उद्योग है जो की रेल से संबंधित कुछ ना कुछ जो पार्ट से उसका निर्मान करते हैं वे सभी उद्योग यहाँ पर लगाए जा सकेंगे और उन्ही के लिए सरकार क्या कर रही है तो इस पार्ट के माध्यम से इंफ्रस्ट्रक्चर या अधो संरशना का विकास कर रही है ताकि वो सारे उद्योग यहाँ पर आएं इससे क्या होगा राज्य को भी फाइदा है कैसे फाइदा है तो राज्य का GSDP बढ़ेगा सेकेंडली क्या होने वाला है यहाँ पर 로कल लेवल पर employment का generation होने वाला है इसी क्रम में दुर्ग जिले में जो हत खोज है वहाँ पर क्या किया गया है तो retail industrial park का लुकारपन किया है किसने किया है तो मुख्यमंतरी श्री भूपेश बगेल ने ठीक है चत्तिलगड में उद्योग मंत्री कौन है तो वानिज एवं उद्योग मंत्री आपको ध्यान रखना है श्री कवासी लकमा जी है ठीक है भई अब उसके बाद एक चमगादड है गादूर चमगादड ये भी चर्चा में है कहां पर पाया जाता है ये तो कांगेर घाती नाश कार में रहने वाला एक चमगादड है नाम है उसका गादूर चमगादड ठीक है बीच में चर्चा में क्यों था क्यों क्यों कि ये विलुक्ती के कागार पर पहुच चुका है ठीक है भई पूच सकता है गादूर चमगादड जो है उसका संबंध किस से है ठीक अच्छा य इसमें योजना कहता हूं यार रेल इंडस्ट्रियल पार्क जो है वो पूछ सकता है कहां पर बनने वाली है या इसका लोकारपन किसके द्वारा किया गया है तो यहां से दो क्वेशन बन सकते हैं यह भी ध्यान रखिएगा लास्ट जो टॉपिक है आज का वो क्या है तो गौ रामपुर जिले में एक तहसील आपको पता होगा जिसका नाम है राजपुर यहां से गोशना की है कि सरकार ने फैसला किया है कि अब सरकार गौम उत्र को भी खरीदेगी सरकार गौम उत्र खरीद कर क्या करेगी तो इसे परिश्कृत करेगी या इसे प्यूरिफाई करेग तो खास कर मिलाओं और ग्रामीनों को क्या होगा इससे आर्थिक रूप से फाइदा होगा तो ये सारी चीज़े क्या थी इस वीक के करेंट अफेर्स की आनलेसिस जिसमें हमने प्री पॉइंट अफ्यू से भी काफी चीज़ों को देखा इस वीडियो को एंड करने से पहले कमेंट सेक्शन में देना है पहला क्वेशन क्या है मुख्यमंत्रिशी भुपेश बगेल द्वारा कि स्थान पर रेल इंडस्ट्रियल पार्क का लोकारपन किया अब भी देखें पिछले स्लाइड में अगला क्वेशन क्या है मितान यूजनक शुरुवात कब होई है ठीक ह जान होना चाहिए अगला क्वेशन है वर्ल्ड चांपियंशिप में पदक जीतने वाला चत्तिजगण का पहला वेट लिफ्टर कौन है ठीक है ठीक है अगला क्वेशन देखिए मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना के तहत कितनी सहायता राशी का प्रावधान है और फाइनली आज का लास्ट क्वेशन है केंद्र सरकार द्वारा चत्तिजगण के किन अस्पतालों को राश्टरी गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमानपत्र दिया गया है औप्शिन्स आपके सामने है आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखने के बाद और जो क्वेशन्स है उनक्वेशन्स का आप कमेंट सेक्षन में जवाब दीजिए चलिए इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक आप सभी से मुलाकात हो ग्यों आगले वीडियो में जिसमें सेशन को हम लेकर चलेंगे आगे और माई के करेंड़े फेर्स को भी देखेंगे चलिए तो आप सबसे मिलते हैं मेरे अगली वीडियो में, तब तक ले थांक यू और टेक केर.